Subscribe to my channel for more amazing content.
Hello guys, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, इंडस्ट्री में हर साल बिकॉज ऑफ द कंपटीशन कुछ ना कुछ ऐसे प्रोडक्ट लॉन्च होते रहते हैं जो कि इंडस्ट्री में नेक्स्ट जनरेशन का जो है दोस्तों ट्रेंड सेट करते हैं, या फिर यूं कहिए कि एक रेवोल्यूशन सा ले आ देते हैं। थैंक्स टू द कंपटीशन ये सारे बेनिफिट जो हैं दोस्तों हम लोगों को कंज्यूमर को मिलते हैं, बिकॉज कंपनी चाहती यही है दोस्तों सेल ज्यादा से ज्यादा हो। तो सेल ज्यादा से ज्यादा करने के लिए दोस्तों दो तीन चीजें जरूरी हैं कि आप जो है कस्टमर को कुछ नया दे जो कि मार्केट में हो ही ना, सेल सर्विस अच्छी दे और जो है दोस्तों प्राइसिंग जो हो एक एग्रेसिव हो। तो इसके कारण जो है फ्रेंड्स कहीं ना कहीं कंज्यूमर को बेनिफिट मिलता है और कंपनीज को जो है ज्यादा सेल होती है तो प्रॉफिट मिलता है। तो वैसा ही कुछ दोस्तों इस साल आप लोगों को टीवी इंडस्ट्री में देखने को मिल सकता है। सैम बिकॉज थॉमसन ने जो दो नई टीवीज लॉन्च की हैं दोस्तों, 42 इंच की और 43 इंच की, वो मैं कहूंगा कि नेक्स्ट जेन का इंडस्ट्री ट्रेंड सेट करेंगी, खासकर बजट टीवी सेगमेंट में। तो बात करते हैं दोस्तों पाथ एंड्रॉइड टीवीज के बारे में। 42 इंच और 43 इंच के दो टीवीज हैं, दोनों के दोनों फुल एचडी हैं, कोई 4K टीवी नहीं है। और जहां तक बात करूं इसकी अवेलेबिलिटी की, तो आपको दोस्तों ये जो है 20 जनवरी से फ्लिपकार्ट की सेल के ऊपर देखने को मिल जाते हैं। और कुछ चीजों की बात करता हूं दोस्तों मैं यहां पर, तो यहां पे जो मुझे सबसे अच्छी चीज लगी वो है पैनल ब्राइटनेस। जी हाँ दोस्तों, 300 निट्स के जमाने गए, अब जो पैनल ब्राइटनेस आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है वो है 500 निट्स का। 500 निट्स ब्राइटनेस मैं कहूंगा दोस्तों एक मीडियम, ठीक ठाक, ना कम ना ज्यादा, एक ऐसा पैनल ब्राइटनेस आपको देखने को मिलता है। दैट मींस आप जो है यहाँ पे एक अच्छा एचडीआर कंटेंट जो है डेफिनेटली एंजॉय कर पाएंगे। नाउ यहाँ पे 60 हर्ट्ज का जो है दोस्तों आप लोगों को रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है और डीलेड पैनल देखने को मिलता है। नाउ एक ऐसा स्पेसिफिकेशंस जो कि मैं जानकर खुश भी हूं और दोस्तों डाउटफुल भी हूं, बिकॉज इस टीवी की लिस्टिंग अभी तक जो है दोस्तों फ्लिपकार्ट के ऊपर नहीं की गई है, नहीं तो मैं आप लोगों को सीधा जो है उसी टीवी के ऊपर जो है ले जाता। यहां पे जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो लिखा है दोस्तों वो आप लोगों को अराउंड देखने को मिलता है five lakh is to one. जी हाँ, सही सुना दोस्तों, इतना कॉन्ट्रास्ट रेशियो मैं बताता हूं फ्रेंड्स मोबाइल फोन्स में भी देखने को नहीं मिलता। अगर ये सही हुआ तो मैं फ्रेंड्स कहूंगा कि टीवी इंडस्ट्री के लिए काफी ज्यादा अच्छी चीज है। मैं आपको बताना चाहता हूं फ्रेंड्स, फ्लिपकार्ट के ऊपर आप बजट टीवीज के कॉन्ट्रास्ट रेशियो अगर देखेंगे स्पेसिफिकेशंस में, वहां पे मोस्टली लिखे होते हैं फ्लिपकार्ट के ऊपर, तो five thousand is to one, four thousand five hundred is to one, three thousand is to one, four thousand is to one ऐसा दिखेगा। लेकिन यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट रेशियो इतना हाई आपको जो अगर देखने को मिल रहा है तो फ्रेंड्स मैं कहूंगा कि काफी ज्यादा जो है ये टीवी आप लोगों का कलर रिप्रोडक्शन दे देगी। बात करते हैं रैम की, तो एट जीबी रैम और आठ जीबी इंटरनल स्टोरेज मिलता है, जो मैं कहूंगा कि एक जीबी, एक जीबी रैम दोस्तों कहीं ना कहीं कम है आज के टाइम पे। मुझे लगता है कि कंपनीज को थ्री जीबी रैम तक जो है दोस्तों एटलीस्ट टेलीफोन जो है स्मार्ट टीवीज में देनी चाहिए, बिकॉज आप ये सोचिए दोस्तों कि कुछ साल पहले कुछ जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स थे उनका नामो निशान नहीं था, राइट। डिज्नी प्लस हो गया और भी कुछ डिस्कवरी देख लीजिए, तो लेकिन अब धीरे-धीरे क्या हो रहा है दोस्तों, ये प्लेटफॉर्म्स काफी अच्छा ग्रोथ कर रहे हैं और काफी अच्छा प्लेटफॉर्म दे रहे हैं, तो लोग डेफिनेटली उनको भी जो है साथ में एंजॉय करना चाहते हैं। तो हमारा जो फेवरेट एप्स का दायरा है धीरे-धीरे बढ़ रहा है, तो इसके लिए मुझे लगता है कि तीन जीबी की रैम जो है टीवीज में देनी ही चाहिए। बात करते हैं कुछ और कुछ चीजों की, तो ब्लूटूथ फाइव का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, दो एचडीएमआई, दो यूएसबी पोर्ट जो है दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलते हैं, दो AV, RF input, ethernet, optical, line input, audio jack जो है दोस्तों पोर्ट आपको देखने को मिलता है। गूगल असिस्टेंट का भी जो है दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे सपोर्ट है, बोलने वाला रिमोट है, एंड्रॉइड नाइन टीवी है, पांच हजार एप्स हैं, जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं है। लेकिन अगर ये स्पेसिफिकेशंस दोस्तों इसके सही निकलते हैं, कॉन्ट्रास्ट रेशियो आपको वाकई में अगर उतना हाई मिलता है, तो मैं कहूंगा कि ये टीवी जो है दोस्तों मार्केट में काफी ज्यादा हिट होने वाली है। आपका क्या मानना है दोस्तों मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। Thank you.